सभी राज्यों की आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज सुबह सात बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, आपको अवगत कराना चाहेंगे, कल एक अप्रैल है और कल से आंगनबाड़ी जो सेंटर हैं उनका समय बदलने वाला है, क्योंकि ग्रीष्मकाल का अब समय आंगनबाड़ी सेंटर में शुरू हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में निदेशालय से भी आदेश आए हैं और जनपदों से डीपीओ के भी आदेश आए हैं। इसके अलावा और भी राज्यों से आंगनबाड़ी केंद्रों का समय में परिवर्तन करने का आदेश आया है, खासतौर पर राजस्थान में भी आया है। तो ऐसे बहुत से जगह से आज जानकारी मिलेंगी, मध्य प्रदेश राज्य से भी जानकारियां मिलेंगी। तो प्लीज सभी राज्यों के भाई बहन वीडियो को पूरा देख करके जाना और पसंद आए तो लाइक जरूर करना। सबसे पहले बात करते हैं उत्तर प्रदेश में आंगनबाड़ी बहनों के समय की कि कल एक अप्रैल से अब आप सब आंगनबाड़ी बहनें कितने बजे अपना सेंटर खोलेंगी। इस गलती में मत बैठी रहना कि 10 बजे आपको स्कूल जाना है। अब 10 बजे नहीं, अब कल से 8 बजे आपको स्कूल जाना होगा। यहां पर आप देख सकते हैं ये लेटर 22 मार्च 2013 वाला है। आनंद कुमार सिंह निदेशक थे, निदेशालय बाल विकास सेवा पुष्टाहार, उत्तर प्रदेश लखनऊ में। उन्होंने ही तब ये आदेश जारी किया था और 2013 से लेकर आज 2024 चल रहा है और अभी भी इसी आदेश के मुताबिक गर्मी का और सर्दी का दोनों समय का जो सेंटर का संचालन है वो अभी भी इसी आदेश के पालन के अनुसार चल रहा है। तो आप सबको बताना चाहेंगे, पत्रांक 282 था, डीपीओ प्रभारी डीपीओ को लेटर भेजा गया था। आंगनबाड़ी केंद्र के संचालन के संबंध में कुछ यहां पर नियम बनाए गए थे। नियमों की बात करें तो ग्रीष्मकाल यानी गर्मी का समय, गर्मी के समय आंगनबाड़ी सेंटर के संचालन का जो समय रहेगा वो क्या रहेगा, तो वो रहेगा 8 बजे से अपराह्न 12 बजे। तो अब आंगनबाड़ी केंद्र 8 बजे से 12 बजे तक बच्चों को पढ़ाने का काम वहां पर किया जाएगा। इस बात को बहनों ध्यान में रखना। अब ये 1 अप्रैल से 30 अप्रैल तक, या सॉरी 1 अप्रैल से 30 सितंबर तक चलेगा। तो अभी अप्रैल कल से शुरू हो रहा, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, सितंबर तक गर्मियों के इसी शेड्यूल को फॉलो किया जाएगा, यानी 8 बजे से 12 बजे, 8 बजे से 12 बजे। अब ऐसे ही आंगनबाड़ी सेंटर उत्तर प्रदेश में खुलेंगे। अब जब सितंबर खत्म हो जाएगा फिर अक्टूबर आएगा तो सर्दियां शुरू हो जाएंगी, तो शीतकालीन यानी सर्दियों में फिर आपका 10 बजे से दो बजे समय हो जाएगा, जो कि अभी चल रहा था मार्च में। और एक अक्टूबर से 31 मार्च तक शीतकालीन सत्र चलता है तो 10 बजे से 2 बजे सेंटर चलते हैं। तो आंगनबाड़ी बहनों, आज 31 मार्च है और आज आपका आखिरी दिन है शीतकालीन सत्र का, यानी 10 बजे से 2 बजे सेंटर चलाने का। और आज तो संडे है, तो आज आप लोग होंगे अपनी घरों में। कल 1 अप्रैल से आप 8 बजे स्कूल जाएंगी, बस आप इतना याद रखें। अब देखिए यहां पर नए आदेश की बात कर लूं तो डीपीओ महोदय जो संभल जिले के हैं, उन्होंने 28 मार्च 2024 अभी परसों ही एक ये लेटर जारी कर दिया। जैसा कि आप देख रहे हैं, सीडीपीओ लोगों के लिए आंगनबाड़ी केंद्रों के संचालन के समय में राकेश चंद्र मौर्य जो कि डीपीओ संभल के हैं, अब 1 अप्रैल यानी कल से 30 सितंबर तक 8 बजे से 12 बजे सेंटर संचालित होगा। 1 अक्टूबर से फिर 31 मार्च तक 10 बजे से 2 बजे फिर होगा। तो कुल मिलाकर के अब आपको जो याद रखना है वो 8 बजे से 12 बजे, बस आप इतना याद रखो। लेकिन ध्यान देना, 8 बजे से 12 बजे तो केवल आपके आंगनबाड़ी के बच्चों के लिए सेंटर चलेगा। 12 के बाद एक्स्ट्रा 2 घंटे आपको देने होंगे, जैसे 2 बजे के बाद आप लोग देती थी टाइम, वैसे ही देना पड़ेगा। उसके पीछे का कारण गृह भ्रमण और जो अभिलेख हैं उनको केंद्र पर मेंटेन, मेंटेन करना, ये सब चीजें वहां पर की जाती हैं। अब देखो, ये कई लेटर कई भाई बहनों ने बार-बार इन चीजों को भेजा था। अब देखो, राजस्थान सरकार की अगर हम बात करें तो राजस्थान सरकार ने भी एक आदेश जारी कर दिया। आप सब बहनें देखिएगा, राजस्थान में भी समय क्या सेम है। ओपी बुनकर निदेशक हैं राजस्थान राज्य में, निदेशालय में, उन्होंने एक ये लेटर जारी किया जिसमें लिखा, विभागीय आदेश क्रमांक तेरह छियासी सतहत्तर उनतीस नौ दो हजार तेईस के द्वारा आंगनबाड़ी केंद्र प्रातः 10 बजे से 2 बजे तक 4 घंटे निर्धारित किया गया था। विभागीय परिपत्र क्रमांक बयालीस चौवालीस जो कि 12 जनवरी का लेटर बिंदु संख्या 14 के प्रावधानानुसार ग्रीष्मकाल दिनांक 1 अप्रैल से 30 सितंबर के लिए राज्य के सभी आंगनबाड़ी केंद्र का जो समय है वो अब 8 बजे से दोपहर 12 बजे तक 4 घंटे निर्धारित किया गया है। तो आंगनबाड़ी बहनों राजस्थान की और बाकी के राज्यों की भी देख सकती हैं कि यहां पर भी 1 अप्रैल से 30 सितंबर के बीच, यानी अब कल से आंगनबाड़ी सेंटर राजस्थान में भी 8 बजे से 12 बजे तक चलेंगे या खुलेंगे आप कह लो।
आंगनबाड़ी के बच्चे जो तीन से छह वर्ष के हैं उनको प्री प्राइमरी एजुकेशन आठ बजे से बारह बजे के बीच में दी जाएगी। तो आठ से बारह सेंटर हो गया। अब कल थोड़ा जल्दी उठना और जल्दी तैयारियों में लगना, डेली की आदत की जो है आपको लगी होगी और टाइम का पता नहीं चलेगा। अगर ये जानकारी आपको नहीं मिलती तो शायद बहुत सी बहनें दस बजे ही सेंटर खोलने जाती और ऐसे में कभी कोई चेक करने आ जाता तो दिक्कत होती। तो अब आठ बजे आप लोगों को कल जाना है। अनीता बहन राजस्थान से, जिन्होंने राजस्थान की जानकारी भेजी थी। अब आपको बताते हैं उत्तर प्रदेश के जौनपुर से शशिकला बहन ने एक बहुत ही बड़ी जानकारी भेजी है। यहां पर सोनभद्र जनपद का मामला है। भ्रष्टाचार व वसूली के आरोप में सीडीपीओ को निलंबित किया गया है। जैसा कि आप देख रहे हैं, सोनभद्र का मामला, प्रमोशन के नाम पर आंगनबाड़ी सहायिकाओं से वसूली के आरोप में नगवा ब्लॉक में तैनात बाल विकास परियोजना अधिकारी हृदय नारायण, इनको निलंबित कर दिया गया। नाम कितना अच्छा हृदय नारायण, और काम कितना खराब वो आप देख ही रहे हैं। सहायिका बहनों से प्रमोशन यानी आंगनबाड़ी के पद पर चयन कराने के नाम पर बताया जा रहा है कि वसूली की गई है, या यूं कहें कि यहां पर भ्रष्टाचारी की गई है। तो यहां पर बताया गया अब वसूली ही कही जाएगी क्योंकि उस चीज का विरोध किया गया, जबरन पैसे मांगे गए। आरोप है कि हृदय नारायण ने प्रमोशन के नाम पर आंगनबाड़ी सहायिका संगीता देवी, मंजू देवी, सविता देवी निवासी जो है यहां पर लिखा गया है मचबंधवा से दिसंबर 2022 में तीन लाख बीस हजार रुपए लिए थे। नंदलाल से उनकी बेटी पूनम कुमार को आंगनबाड़ी कार्यकर्ता के पद पर भर्ती कराने के लिए पचहत्तर हजार की वसूली की थी। दुद्धी में तैनाती के दौरान सीडीपीओ ने सविता देवी को चेक के माध्यम से एक लाख रुपया वापस कर दिया था। जांच में इस बात को अहम माना गया है। तो ये कुछ बातें जो है यहां पर निकल के आ रही हैं। अखबारों की एक कटिंगें हैं जो खूब वायरल हो रही हैं। भ्रष्टाचार व वसूली के आरोप में सीडीपीओ हृदय नारायण निलंबित किए गए हैं, ऐसी बातें आ रही हैं। तो आप देखिए पचास पचास साठ साठ हजार इससे ज्यादा ज्यादा पैसे मिल रहे हैं, फिर भी आप देखते हैं इंसान का पेट नहीं भरता और वो तरह तरह से वसूली के हथकंडे अपनाता है। ये बड़े ही दुख और दुर्भाग्य का विषय है। इधर बात करें हम एक और अहम जानकारी की, प्रमोशन मामले में जो आंगनबाड़ी बहनों से सुपरवाइजर पद पर होने थे, निदेशालय का हाल ही का ये आदेश जो 28 मार्च का ऑल इंडिया पर दिखाया भी जा चुका और इतने जिलों के डीपीओ लोगों के नाम यानी डीपीओ यानी इतने जिले के डीपीओ को ये लेटर भेजा गया था, जिसमें विषय में लिखा गया था आंगनबाड़ी कार्यकर्ती से मुख्य सेविका पद पर नवचयनित अभ्यर्थी के जनपद में योगदान के संबंध में। एक बहन ने पूछा था जिन जनपदों में भर्तियां जो है नहीं निकली हैं वहां का भी इसमें नाम है, जैसे कानपुर वगैरह का शायद कुछ शामिल था। तो देखो ये जहां पर बहनों का हुआ था, जहां पर मेन निवासी थी वो नहीं है, जहां पर बहनों का योगदान देना है जिन जनपदों में उनका ज्वाइनिंग हुआ है या पोस्टिंग आप कह लो हुआ है या कह लो प्रमोशन होकर जहां आप नौकरी करने जाएंगे या कर रही हो जहां पर, वहां के लिए ये मैटर था कि जिन्होंने अपना अपना योगदान दे दिया है, अब वो सब उनका जो भी मैटर था, नियुक्ति पत्र निर्गत किए गए थे सभी लोगों को और निदेशालय से ये सब चीज़ें हो चुकी हैं। ऑल इंडिया पर भी समय पर दिखाया गया था, जिनका जिनका प्रमोशन हुआ था उनको नियुक्ति पत्र बांट दिए गए थे। अब पंद्रह दिन के बाद उनको बोला गया था कि आप अपने वहां योगदान जरूर दें जा करके, तो वही सब लोग अब शैक्षणिक अभिलेख प्रमाण पत्र सहित जो है, सहित जो घोषणा पत्र रहेगा, मूल पत्र, वो सब ले जाने हैं और वो सब वहां पर निदेशालय तक यानी पहुंचने थे डीपीओ लोगों के जरिए। और कहां के डीपीओ? इन जनपदों के डीपीओ जहां पर उनकी तैनाती हुई है, नया नया ज्वाइन किया है जाकर के उस जिले में पद, तो वहां के डीपीओ लोगों को ये लेटर भेजा गया था। तो इसमें डीपीओ लोगों को काम आगे करने थे जो कि उन्होंने नहीं किए हैं, इस बारे में निदेशालय से जानकारी आई थी। अंजू जी हैं, रीवा से आती हैं, मध्य प्रदेश के रीवा से उन्होंने एक जानकारी भेजी है। भैया जी नमस्ते, मैं अंजू कुशवाहा मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्ती, शायद लिखा गया है आ, गिरौरी एक सौ उनहत्तर जिला रीवा मध्य प्रदेश से। भैया जी हम लोगों में तो ड्रेस का पैसा नहीं आया है और जो कि पंद्रह सौ की राशि बताई जा रही है। तो देखो राशि कितनी बताई जा रही है ये हम बार बार नहीं कह पाएंगे क्योंकि लेटर दिखाया जा चुका है मध्य प्रदेश का कितनी राशि थी और वो आंगनबाड़ी बहनें उससे स्वयं से अपना वो खरीदती। मेरे हिसाब से हजार रुपए होंगे, इनका कहना है पंद्रह सौ, तो अब देखो हजारों या पंद्रह सौ हो। अब वो आप सब भाई बहन जो जागरूक हैं, जिन्होंने वीडियो देखा था एमपी का, कितनी ड्रेस का पैसा आना था, वो कमेंट में भाई लिख देना और इनको सलाह है कि वो उसको चेक कर लें, क्योंकि मुझे ज़्यादातर जहां तक लगता है हजार रुपये शायद थे दो साड़ी के लिए। अब इन इन्होंने पंद्रह सौ लिख दिए। अब ऐसे ही चीज़ें चलती हैं, कई स्टेट में चार सौ के हिसाब से साड़ी के पैसे दिए जाते हैं तो दो साड़ी का आठ सौ रुपया आता है। इनके यहाँ पर जो है हज़ार का मुझे शायद ऐसा लगता है लेटर में मैंने देखा था और बताया भी था, और वो जैसे जितना भी हो लेटर में तो लिखा ही था। अब इन्होंने जैसे मौखिक रूप से पंद्रह सौ कह दिया, इनके वहां बताए जा रहे, तो इसीलिए मैं कहता रहता हूं कि अपनी खबरों को टाइम टू टाइम देखा करें। लेटर आदेश में जो चीजें होंगी वो समय पर एक ही बार बताई जा सकेंगी, बार बार देखो चीजों को बता पाना संभव नहीं होता। अब जैसे ही आएगी कोई जानकारी, पैसे आने लग जाएं, बहनें स्वयं से खरीदना स्टार्ट कर देंगी, अगर जानकारी भेजेंगी तो फिर बता दिया जाएगा। कार्यालय कलेक्टर महिला बाल विकास विभाग जबलपुर से देखिएगा एक लेटर जारी किया गया है और इसमें समस्त परियोजना अधिकारी को, वो भी शहरी क्रमांक एक दो तीन चार पाँच छः और शहपुरा, पाटन, बरगी, सिहोरा, पनागर, मझौली, इन सबको भेजा गया। लिखा गया है यहाँ पर कि लोकसभा निर्वाचन 2024 के लिए मतदाता जागरूकता कार्यक्रम, जिनको स्वीप के नाम से हम सब जानते हैं, उनके तहत आयोजित की जाने वाली गतिविधियों के संबंध में इसमें लिखा गया। आगे लिखा गया कि यहाँ पर स्वीप के तहत मतदाता जागरूकता गतिविधियां आयोजित की जानी हैं और स्वीप गतिविधियों का आयोजन एक चार दो हज़ार चौबीस से बारह चार दो हज़ार चौबीस के बीच किया जाना है। यानी बहनों, कल एक अप्रैल से लेकर के 12 अप्रैल के बीच में ये स्वीप गतिविधियां मतदाता जागरूकता कार्यक्रम की वहां पर करी जो, जो है की जाएंगी। इस बारे में लेटर में लिखा। कार्य संपादन के उपरांत संक्षिप्त प्रतिवेदन एवं पांच उत्कृष्ट फोटो एवं समाचार पत्रों की कटिंग इस कार्यालय में भेजा जाना है। आयोजित की जाने वाली गतिविधियों का कैलेंडर इस पत्र के साथ संलग्न है। आपको विधानसभा निर्वाचन में स्वीप गतिविधियां आयोजित करने के लिए सेल्फी स्टैंड, बैनर और दफ्तियां प्रदान की गई हैं। स्थानीय स्तर पर भी जन समुदाय के सहयोग से प्रचार प्रसार की सामग्री एकत्र करके कार्य किया जा सकता है। तो आप देखिएगा यहाँ पर यह क्या बोला जा रहा है लिख करके नीचे वाली लाइन में कि जन समुदाय से यानी लोगों से भी प्रचार प्रसार के लिए जो सामग्री लगे उसको एकत्र करके भी प्रचार प्रसार किए जाएं। तो देखिए, विभाग सरकार खर्च नहीं कर पा रही है इन चीजों में, तो प्रचार प्रसार के लिए जो भी सामग्री लगे वो जन समुदाय के भी सहयोग से ले लो, ऐसा बोला गया। कई बार आपने देखा होगा पोषण मटके में भरी जाने वाली जो चीजें हैं वो कभी खिलौने जो है लोगों से दान लेने के लिए बातें कही जाती है, ऐसे तमाम तरह से चीजें आती थी। साथ ही साथ पोषण मटके को मांग मांग करके भरने के भी मैसेज आए थे। ये सब चीजें बहनों से कराई जाती। जिला कार्यक्रम अधिकारी महिला बाल विकास विभाग जबलपुर से ये पूरा लेटर है। एक से लेकर 12 अप्रैल तक स्वीप के अंतर्गत जो जहां कहीं गतिविधियां ये सब होंगी उसके बारे में। तो एक अप्रैल को मतदाता जागरूकता रैली होगी, दो अप्रैल को पीले चावल देकर के मतदाताओं को मतदान के लिए आमंत्रित किया जाएगा, तीन अप्रैल को मतदाता जागरूकता नारे लेखन होंगे, चार अप्रैल को मतदाता जागरूकता चौपाल होगी, पांच अप्रैल को मतदाता जागरूकता शपथ होगी, छह अप्रैल को घर घर जाकर मतदाताओं को मतदान करने के लिए प्रेरित करना होगा, विशेष तौर पर महिला मतदाताओं को। सात को फिर छुट्टी है, फिर आठ को मतदाता जागरूकता रैली और नौ को घर घर जाकर मतदाताओं को मतदान करने के लिए प्रेरित किया जाएगा और विशेष तौर पर महिलाओं को। दस अप्रैल को मतदाता जागरूकता शपथ, ग्यारह अप्रैल को मतदाता जागरूकता चौपाल और बारह अप्रैल को पीले चावल देकर मतदाताओं को मतदान के लिए आमंत्रित किया जाएगा। तो इस तरह से आप देखिएगा समस्त सीडीपीओ लोग भी इसमें जिम्मेदार अधिकारी कर्मचारी के रूप में रहेंगे। बाकी क्रियान्वित करने वाले अधिकारी कर्मचारी, उनमें आपकी सुपरवाइजर और आंगनबाड़ी, ये दो लोग वहां पर फील्ड में इन कामों में दिखेंगी। ये सब चीज़ें यहाँ पर बताई गई। ललिता जी हैं, बलिया से आती हैं और उन्होंने कहा है कि केंद्र का जो पीएलआई है पाँच सौ रुपया वो अभी तक नहीं मिला है, वित्तीय वर्ष कई बीत गए हैं, बार बार केंद्र के आदेश के बाद भी पैसा नहीं मिला। तो बिल्कुल सही बात है और ये किसी भी भाई बहन का अभी तक नहीं मिला जो केंद्र से पाँच सौ रुपया पीएलआई प्रस्तावित है। आशा मिश्रा बाराबंकी से हैं, उन्होंने लिखा है कि भैया जी यूपी में पैंतालीस सौ रुपया कल शाम को जो है आ गए हैं, इस तरह से उन्होंने लिख करके भेजा था। अब आगे यहाँ पर सुनीता गोंडा से हैं, इनका कहना है गोंडा का नाम लिस्ट में जो है है और जो बाबू जो आज सुबह न्यूज है उसमें गोंडा का नाम है और लिस्ट में मेरा भी नाम प्रमोशन में था, लेकिन जो आप बता रहे हैं कि लेटर मिला है और नियुक्ति पत्र मिला है वह सब कुछ नहीं मिला था। तो देखो वो आपको नहीं मिला तो आपका हुआ नहीं होगा, जिनका जिनका हुआ था उनका निदेशालय में बुला करके सब लेटर वेटर दे दिए गए थे और उसी टाइम पर आदेश भी आए थे, आदेश भी दिखाए गए थे, लेटर बहनों को दिए गए थे निदेशालय की तरफ से या मुख्यमंत्री की तरफ से लखनऊ में, वो सब फोटो और जिन जिन बहनों को कई लोगों को मिले थे उन्होंने अपनी जानकारियां भी भेजी थी, कई को जनपदों में बुलाकर बांटे गए थे। तो जिनका जिनका प्रमोशन हुआ था उन सबको लेटर भी मिल गए थे, उन वो सब ने ज्वाइन भी कर लिया। ये सब चीज़ें बहुत पहले की हैं, कई महीने धीरे धीरे करके होने को हैं। तो अब इन सब मामलों में आप काफ़ी पीछे इन बातों को कह रही हैं। उसी टाइम पर अगर जब बट रहे थे आपको नहीं मिले तो आप विभागीय अधिकारियों से अपना आरटीआई लगाकर पूछती या डायरेक्ट पूछती या आवेदन देकर पूछती कि आखिर क्या वजह रही कि आपका नहीं हुआ और लोगों का हो गया। रही बात लिस्टों में नाम की, तो देखो लिस्टों में नाम तो हर बार धीरे धीरे आवेदन करता है तो लिस्ट और होती है, उसके बाद छटनी होती तो कुछ और नाम रह जाते, कम होते, फिर और छटनी होती तो और फाइनल में बहुत से लोगों के नाम बाहर हो जाते हैं। ये सब चीज़ें देखने को मिलती। लेकिन इन सब बीच में कई अधिकारी भ्रष्टाचारी भी करते, जैसे अभी आपने देखा एक सीडीपीओ भ्रष्टाचारी के आरोप में निलंबित किए गए हैं। ऐसे भी मामले कई जगह से आते हैं, आरोप भी लगते हैं। कई बहनें पैसे दे करके जो है यहाँ पर अब पछता भी रही हैं, कई लोगों के पैसे डकारे हुए भी अधिकारी बैठे हैं, क्योंकि इन मामलों में वो कार्यकर्ता भी कहीं शिकायत नहीं कर सकती। अब पैसा अगर दे बैठी हैं तो दिया ना होता, मांगे जाते, शिकायत करती, सबूत पेश करते मांगने के दौरान के तो चीज़ें अच्छी होती, लेकिन जिन्होंने पैसे दे लिए हैं चुपके से कराने के चक्कर में और अब सोचे कि पैसा वापस मिल जाए तो ना पैसा मिलेगा ना कुछ होगा, और वो कहीं जाएंगे तो उनके ऊपर भी दोनों पर कार्रवाइयां होंगी, क्योंकि भ्रष्टाचारी के लिए उन्होंने पैसे दिए। ये सब बातें अगर मांगा जा रहा था, गलत है ये चीज़ें, तो उनको शिकायत करनी थी। कई लोग ऐसा बहाना देते हमको पता ही नहीं था कि पैसे लगते हैं कि नहीं लगते हैं। तो ये बस आपका वहम है कि आप बहुत सीधा बन रहे हैं, लेकिन इतना सबको ज्ञान है, इन चीज़ों में पैसे नहीं लगते। जागरूकता के लिए वीडियो, जागरूकता के लिए तमाम चीज़ें सब लिखी जाती हैं, सब कुछ बताया जाता। फिर भी लोग तरह तरह से हमसे बात करते हैं, मानो जैसे उनको लगता हो कि मैं कोई बच्चा हूं छोटा जो मैं समझ ही ना पाऊंगा कि उन्होंने पैसे दिए हैं तो गलतीवश उन्होंने दे दिए। गलतीवश नहीं, जानबूझकर पूरे होशो हवास में इंसान पैसे देता और एक एक लाख से ऊपर पैसे दिए बैठे हैं लोग और बाद में अब पछता रहे हैं। तो वही चीज़ें मैंने शुरू से कहा और हमेशा कहता हूं कि किसी भी मामले में पैसे ना दें, भ्रष्टाचारी को बढ़ावा ना दें, जिनका होना होगा उनका होगा। ममता जी सिद्धार्थनगर से उन्होंने कहा भैया जी छः हज़ार, तीन हज़ार, पंद्रह सौ इतने रुपए आए हैं, लेकिन अभी तक पैंतालीस सौ नहीं आया है। ममता श्रीवास्तव इटावा सिद्धार्थनगर से। देखो बहनों, एक बात और कहेंगे इन मामलों में, अगर इंसान सुधर जाए तो भ्रष्टाचारी रुक जाए, यानी हम ही लोगों में से हर कोई अगर सही हो जाए तो भ्रष्टाचारी रुक जाए, क्योंकि कोई अगर मान लीजिएगा पैसे देकर के करवा लेता है और वो पात्र नहीं है उन चीज़ों के लिए, तो करवाने दो उसको, आप ऑब्जेक्शन लगाओ बाद में, उसका पैसा भी डूबेगा और उसको अकल भी उसके ठिकाने आएगी। ये चीज़ें हैं समझने लायक, लेकिन लोग अलग ही दुनिया में, हम पैसे नहीं देते तो हमारा नहीं होता, दूसरे का हो जाता, तो ये आपका भ्रम है। दूसरे का जो पात्र है उसी का तो होगा, और अगर आप पात्र हैं किसी दूसरे का हो रहा है, अपात्र का किया जा रहा है पैसे लेकर के, तो आप उसका जो है सबूत पेश करो और यानी उसका उसके खिलाफ चीज़ों को आगे बढ़ाओ, प्रोसेस करो लीगल, तो वो उसका नौकरी जाएगा और फिर चीज़ें सही होंगी। तो इंसान खुद सुधरने वाला नहीं, और हमारा हो जाए लोगों का ना हो, इसके चक्कर में खूब भ्रष्टाचारी करता, पैसे देता, तो फिर बाद में पछताना भी पड़ता। साथ ही देखो मिथिलेश जी संभल से इन्होंने लिखा, भैया जी कैथल रामनगर जिला संभल उत्तर प्रदेश से हूँ, प्रमोशन में नाम आया था, एक बहन है इनकी साथी बहन उनका, और जिला पर सब कागज भी की जांच हुई, कहा कि आपका प्रमोशन होगा पर हुआ नहीं। प्रमोशन वाली बहन का नाम रजनी गुप्ता है। तो देखो किनका हुआ किनका नहीं हुआ इस बारे में तो हम कुछ कह नहीं सकते, इसकी जानकारी लिखित में या जैसे भी आपको चाहिए हो वो आपके विभागीय अधिकारी जिम्मेदार लोग दे सकते हैं और कारण आपको बता सकते हैं, जिनका हुआ उनका उनका क्यों हुआ और आपका क्यों नहीं हुआ, दोनों में अंतर क्या है वो आप उनसे पूछें विभाग से, चाहे लिखित में चाहे आरटीआई लगाएं, जो आपकी मर्जी है। बाकी जिनका होना था उनका हो गया, नियुक्ति पत्र बट गए, जो जो जानकारियां समय समय पर आती रही हैं वो समय समय पर सब कुछ हम बताते भी रहे हैं। सुधा देवी रायबरेली से हैं और उन्होंने अपने वहां से बताया कि पाँच सौ रुपये भैया जी उनतीस तारीख को पंद्रह सौ पाँच सौ ये पैसे आए हैं, अभी पैंतालीस और हज़ार इनका कहना नहीं आया। सुनीता शर्मा प्रतापगढ़ से हैं, इनको इन्होंने कहा है कि भैया जी जो कैलेंडर आपने व्हाट्सएप स्टेटस पर लगाया वो साफ नहीं दिख रहा। तो देखो साफ नहीं दिखने का एक कारण है, जैसे जिनको नहीं पता है उन्हीं को वो धुंधला दिख रहा। इसका मतलब क्या, मैंने मेरा जो या आप कह लो ऑल इंडिया का जो वो WhatsApp चैनल है, WhatsApp चैनल पर मैंने वहाँ पर गतिविधि कैलेंडर डाल दिया। उसके बाद उस गतिविधि कैलेंडर का जो लिंक है वो मैंने स्टेटस पर लगा दिया कि आसानी से आप सब लोग स्टेटस पर उस लिंक के जरिए ऑल इंडिया के चैनल पर पहुंच जाएं। जो WhatsApp चैनल है उसमें आपको साफ सुथरा वीडियो जो है फोटो पड़ा हुआ मिल जाएगा। लेकिन लोग स्टेटस पर लिंक को ओपन ही नहीं किए, यानी व्यू चैनल लिख करके आता होगा ऊपर, जहां पर लिंक वगैरह कुछ बनी होगी, लिखा होगा सबसे ऊपर टॉप पर जो फोटो वगैरह आपको दिख रही होगी ये वाली, उसी में तो स्टेटस में हमारे, तो उसमें व्यू उस पर टच करोगे तो व्यू चैनल लिख जाएगा। फिर आपको एक बार और व्यू चैनल पर टच करना है और डायरेक्ट आप ऑल इंडिया के चैनल में अंदर आ जाएंगे और वहां पर आपको लेटर मिल जाएगा। मैंने सैकड़ों बार जो है लोगों को बताया, जुड़ने के लिए कहा, लेकिन नहीं जुड़े। हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको पता है WhatsApp चैनल का लिंक पड़ा होता है, चाहे तो वहां से WhatsApp चैनल पर जा सकते हैं ऑल इंडिया के, वहां पर आपको गतिविधि कैलेंडर मिल जाएगा। बड़े ही तरीके से मैंने हर एक चीज को किया, लेकिन फिर भी आप देख रहे हैं लोग जब कहो जुड़ने के लिए तो जुड़ते नहीं, सब्सक्राइब करने के लिए कहो तो सब्सक्राइब करते नहीं, और कुछ अगर लिंक पोस्ट पर लगा हो लिंक तो उसको ओपन भी नहीं करते। अब आप स्वयं से बहनों सोचो, क्या हम एक एक बहन को अलग से हर एक एक जानकारी उनके हिसाब की क्या हम भेज पाएंगे? हम कहीं जगह पर अपलोड ही तो करेंगे, वहां से आप लोग ले लो। बहुत सी बहनें ऐसी भी होंगी जिन्होंने कॉपी पेन लेकर के भी लिख लिया होगा, क्योंकि लिखने से ही तो मतलब है कौन सी डेट में क्या हो रहा। या आपको लेटर भी चाहिए तब भी WhatsApp चैनल पर पड़ा है, आप उसको ओपन तो करो। WhatsApp चैनल के लिए स्टार्टिंग से महीनों, कई महीने तक मैंने जब से बनाया उसके बाद तक जो है उसमें लिंक भी जाती थी WhatsApp चैनल की, जिनको जुड़ना होता था वो जुड़ जाते, लेकिन सब लोग, काफी लोग इग्नोर उसको कर देते, जुड़ने से कोई मतलब ही नहीं। अभी भी डिस्क्रिप्शन में लिंक पड़ी है इसी वीडियो के, आप देखो डिस्क्रिप्शन में, या फिर WhatsApp पर आप जो है आ, ऐसे क्या बताएं, हम एक एक को फिर लिंक तो भेज नहीं पाएंगे, तो यही तरीके हैं, आप इनको बहनों करो। पुष्पा देवी सुल्तानपुर से, उन्होंने कहा 29 मार्च को हजार रुपये, पंद्रह सौ रुपये ये सब आए हैं, और 30 मार्च को कल भी पैसे आए हैं 300 रुपये उन्होंने कहा और आए हैं। सरिता जालौन से हैं और उन्होंने कहा कि हमारे यहाँ भैया जी विधवा पेंशन जो है वो जनसेवा केंद्र से ऑनलाइन हो जाती है, आधार, राशन कार्ड, मृत्यु प्रमाण पत्र, इतने कागज लगेंगे, सरिता कुठौंद से। तो देखो सरिता बहन ने जानकारी भेज दी है, जिन बहन को विधवा पेंशन वाला फॉर्म भरना हो वो कैसे होगा बता दिया है कि जनसेवा केंद्र से हो जाएगा, आधार लगेगा, राशन कार्ड लगेगा, और जो हस्बैंड की डेथ हो गई है तो उनका आपका मृत्यु प्रमाण पत्र लगेगा विधवा पेंशन के लिए, वहां से सब चीजें हो जाएंगी। चंद्रप्रभा महाराजगंज से उन्होंने कहा है कि नौतनवा महाराजगंज में मेरा तीन महीने का पीएलआई और एक महीने का राज्य सरकार का पैसा आया है, टोटल छः हजार रुपया आया है उनतीस तारीख में। पहले पीएलआई पैसा नहीं मिलता था, अब दो महीने से आ रहा है। फरवरी में छः हजार रुपये और मार्च में तीन हजार रुपये इतना पैसा आया। तो देखो ये धीरे धीरे करके चीजें पहुंच रही हैं। सीमा हरदोई से हैं, उन्होंने कहा तीन हज़ार रुपया ये देखो तीस तारीख को कल ही इनके वहाँ पर पहुँचे हैं। इसके अलावा रेखा बहन मिर्जापुर से हैं और उन्होंने कहा कि पैंतालीस सौ प्लस तीन सौ रुपये मेरे खाते में जो है आए हैं तीस तारीख में। भैया जी आपकी वीडियो तीनों टाइम देखती हूँ। और ये देखिएगा यहाँ पर ये चीज़ें हैं, बहन ने जो है लिख करके भी भेज दिया है। माधोगढ़ इनका ब्लॉक है, रेखा बातम नाम है और इनके खाते में देखो ये कल पैसे पहुंचे हैं तीस तारीख में पैंतालीस सौ और तीन सौ। नीलम बहन हरदोई से हैं, देखो हरदोई से उन्होंने जानकारी भेजी, तीन हज़ार रुपये इनके वहाँ तीस तारीख को कल हरदोई में पहुँचे हैं। इसके अलावा यहाँ पर उन्होंने लिख करके भी नीचे भेजा है। और शीला आजमगढ़ से हैं, पैंतालीस सौ रुपया, पंद्रह सौ रुपया, एक भी पैसा इन्होंने कहा कि अभी नहीं आया। भगवान जाने इनका, अपना चेक कर लें। रोशनी जी जबलपुर से हैं, जबलपुर मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश से भी कुछ जानकारियां आई हैं। हज़ार रुपये चौबीस मार्च को एक मैसेज, हज़ार रुपये एक उनतीस मार्च को मैसेज, तो दो मैसेज यहाँ पर देखने को मिले हैं। उन्होंने कहा है यहाँ पर साड़ी ड्रेस के लिए हज़ार रुपये आए। अब देखो एक बहन पूछ रही थी पंद्रह सौ रुपये ड्रेस के लिए आएंगे, तो कहाँ से भैया पंद्रह सौ आएंगे, आपको पता है, क्योंकि पंद्रह सौ का तो लेटर ही नहीं था, इसीलिए मेरा कहीं ना कहीं दिमाग जा रहा था कि हज़ार रुपये होंगे शायद, पंद्रह सौ का तो लेटर में नहीं था। इसीलिए मैं कहता रहता हूँ वीडियो को पूरा देखा करें, टाइम से देखा करें, जानकारी स्वयं सारी की सारी मिलती रहेंगी, किसी को कुछ सोचना पूछना पड़ेगा ही नहीं। अब यहाँ पर उनतीस तारीख को देखो ड्रेस का पैसा भी आ गया इन बहन के वहाँ, और ये बहन कौन है, ये बहन है रोशनी और मध्य प्रदेश के जबलपुर से आती हैं। तो मध्य प्रदेश की बहनों हजार रुपये साड़ी के आने स्टार्ट भी हो गए हैं, अब इसमें भी आपको जानकारी मिल गई। निधि सिंह बहन लखनऊ से हैं, उन्होंने कहा आंगनबाड़ी भर्ती के लिए आवेदन की जो आखिरी तिथि है वो 11 अप्रैल हो गई है। तो आंगनबाड़ी बहनों अब जो देखो लास्ट डेटें थी आंगनबाड़ी भर्तियों से रिलेटेड, उनकी डेटें बढ़नी भी स्टार्ट हो गई। मैंने स्टार्टिंग में भी कहा था कुछ दिन पहले कि देखना ये डेटें कहीं कहीं थोड़ा थोड़ा और बढ़ाई जाएंगी, क्योंकि बहुत ही कम फॉर्म भरने के लिए समय दिया गया। तो अब देखो 11 अप्रैल हो गई है लखनऊ की, इस तरह से उनका कहना। अभी हम लोग चेक भी कर लेंगे, टेंशन मत लेना आंगनबाड़ी भर्ती को लेकर। अनीता देवी गाजीपुर से हैं, इन्होंने कहा है इनके बुआ का लड़का है, 20 तारीख को शाम 6 बजे घर से निकला था, पार्टी वार्टी करने दोस्त के वहां बता रहा था जा रहे हैं बर्थडे पार्टी में, और ये बोल करके गया है 29 तारीख को शाम 6 बजे, और उसके बाद घर नहीं आया है। इस तरह से चीज़ें देखने को मिल रही हैं और इन्होंने घर वालों ने नंबर वंबर भी दिए हैं, और इनके इन नंबरों पर अगर किसी को ये देखो इसका फोटो देख लो, अगर मिलता है तो सूचना भेज सकते हैं। फिलहाल इन्होंने गुमशुदगी भी जो है दर्ज करवा दी है। अब बाकी आप लोग भी अगर थोड़ा सहयोग करेंगे तो शायद आप लोगों के ही प्रयास से ये मिल जाएं। नंबर इनके कई दिए गए हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। अगर आपको देखें या दोबारा इस वीडियो में आकर के भी आप नंबर फिर भी निकाल सकते हैं, क्योंकि नंबर हम बोल भी देंगे तब भी कोई लिखेगा नहीं, क्योंकि किसको पड़ी है, जब कहीं कोई मिल जाएगा तभी इस पोस्ट पर वो आएगा। तो अगर मिलते हैं तब भी आप संपर्क कर सकते हैं। और ऑल इंडिया का तो व्हाट्सएप सबके पास है, जिनको भी मिले वो हमें ही अवगत करा दें, उसके बाद ऑल इंडिया पर प्रसारण में फिर चीज़ों को शामिल कर देंगे। प्रमिला वाराणसी से हैं और उन्होंने कहा है कि भैया जी नमस्ते, या बीमा का लाभ कैसे मिलेगा भैया जी बताएं।
तो देखो बीमा है प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना वाला, तो इसके बारे में बहन मैंने कई बार बताया भी है, लेकिन फिर भी एक चीज़ और बता दूं कि यहाँ पर सुरक्षा बीमा योजना में दो लाख रुपए मिलते हैं और आंशिक विकलांगता होने पर एक लाख रुपया, जिससे विकलांग हो गए, हाथ पैर टूट गए उस, उस केस में, और भी कई चीज़ें हैं वहाँ पर। पूर्ण विकलांगता हो जाएगी तो दो लाख पूरे मिल जाएंगे, ये सब बातें लिखेंगे, लेकिन वो दिन किसी को ना देखने को मिले। अब देखो नॉमिनी को लेकर के या अकाउंट होल्डर को लेकर के देखेगा एक बढ़िया जानकारी लिखा गया, name of the account holder, यानी जिस जैसे आंगनबाड़ी बहन ने भरा तो आंगनबाड़ी बहन का इसमें हो गया ठीक नाम। फादर्स या हस्बैंड नेम का भी ऑप्शन मिलता है, यानी यही तो आपके फिर नॉमिनी हो गए। अगर शादी हो गई तो हस्बैंड का भरा जाएगा, जो पिता के वहां रह रहा है केवल तो वो अपना रिलेटिव में जिनका भी भरना चाहे तो वो उनका भरें। तो कुल मिलाकर हस्बैंड के जैसे आंगनबाड़ी बहनें अपना फॉर्म भर लेंगी प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना में, तो यहाँ पर आगे चल करके ताकि इनको पैसे वो मिले या ऐसा ही कुछ हो। अब इस बारे में और भी कुछ कहना हो तो कमेंट में आप लोग बता देना। बाकी यही सब बातें यहाँ पर लिख करके दी गई हैं। आगे ले चलते हैं और भी कुछ यहाँ पर पूरा यानी फॉर्म है भरने का। साथ ही पूनम जायसवाल देवरिया से हैं और उन्होंने अपने वहाँ से कुछ ये फोटो भेजी हैं, प्रशस्ति पत्र बहनों को दिए गए हैं। उन्होंने कहा हमारे यहाँ पंद्रह सौ हज़ार रुपये ये भी आ गए हैं। तो ये सब बातें बहन ने अपने वहाँ से लिख करके भेजी हैं। आगे ले चलते हैं और आज के इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं। जाने से पहले दोस्तों आपको मैं एक बार बता दूं कि आंगनबाड़ी भर्ती के बारे में भी बता देते हैं, क्योंकि कल भी मैंने, मुझे याद है, भर्तियों पर मैं चर्चा नहीं कर पाए और आज हम आपको आंगनबाड़ी भर्ती में जिलों के बारे में बता देते हैं। अगर कोई बढ़े होंगे जिले तो वो भी दिख जाएंगे और नहीं बढ़े होंगे तो उनका लास्ट डेट जिनका बढ़ा होगा तो वो दिख जाएगा। मुजफ्फरनगर एक अप्रैल, शामली दो अप्रैल, एटा एक अप्रैल, चित्रकूट बारह अप्रैल, बागपत दो अप्रैल, हाथरस तीन अप्रैल, पीलीभीत दो अप्रैल, लखनऊ का एक अप्रैल। अभी देखो लखनऊ का इसमें साइट पर तो एक अप्रैल ही मुझे जो है दिखाई दे रहा है। आ, बाकी आ, देखते हैं फिर।